लोकसभा चुनाव दो हज़ार चौबीस के सातवें और अंतिम फेज में सात राज्यों और एक केंद्र शासित प्रदेश की सत्तावन सीटों पर वोटिंग जारी है। दो हज़ार उन्नीस में इन सीटों में से सबसे ज्यादा भाजपा पच्चीस, टी एम सी नौ, बीजद चार, जे डी यू और अपना दल दो दो, जे एम एम महज एक सीट जीत सकी थी। कांग्रेस को केवल पंजाब की बदौलत आठ सीटों पर जीत मिली थी। इस फेज में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, पांच केंद्रीय मंत्री आर के सिंह, अनुराग ठाकुर, अनुप्रिया पटेल, महेंद्र नाथ पांडे और पंकज चौधरी मैदान में हैं। चार एक्टर कंगना रानौत, रवि किशन, पवन सिंह, काजल निषाद भी चुनाव लड़ रही हैं। आपको बता दें, इनके अलावा ममता के भतीजे अभिषेक बनर्जी, अफजाल अंसारी, विक्रमादित्य सिंह भी अपनी किस्मत आजमा रहे हैं। चुनाव आयोग के मुताबिक इलेक्शन के सातवें फेज में नौ सौ चार कैंडिडेट्स चुनाव लड़ रहे हैं। इनमें आठ सौ नौ पुरुष और पचानवे महिला उम्मीदवार हैं। तो लोकसभा चुनाव का रण और देख सकते हैं आप तस्वीरों में केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर ने अपने मताधिकार का प्रयोग किया, मतदान किया और लोकतंत्र के इस महापर्व को उन्होंने अपने मतदान के माध्यम से मनाया। भगवंत मान की तस्वीरें हैं, पंजाब के सी एम जो कि मतदान करने अल सुबह ही पहुंच गए मतदान केंद्र और एक बड़ा संदेश यहां पर ये नेता देते हुए दिखाई दिए कि पहले मतदान उसके बाद जलपान, जिसकी मुहिम लगातार चल रही थी। और कंगना रनौत की तस्वीरें आप देख रहे हैं जो कि मैदान में उतरी हैं, पहली बार चुनाव लड़ रही हैं। चार जून को नतीजे आएंगे। आज अंतिम चरण, सातवें चरण का मतदान इस समय जारी है और ये तमाम जो सेलिब्रिटीज़ हैं, जो नेता हैं, जिनको लोग फॉलो करते हैं, वो अल सुबह मतदान केंद्र पहुंचते हैं, अपने मताधिकार का प्रयोग करते हैं और एक बड़ा संदेश देते हैं लोगों को कि अपने मताधिकार का प्रयोग ज़रूर करना है, क्योंकि लोकतंत्र को तभी मजबूत बनाया जा सकता है। और रवि किशन की तस्वीरें जो कि मतदान कर, केंद्र पहुंचे मतदान करने के लिए। तो सात राज्यों और एक केंद्र शासित प्रदेश में आज सत्तावन सीटों पर वोटिंग जारी है इस समय और हम तस्वीरें दिखा रहे हैं उन कैंडिडेट्स की जो कि मैदान में उतरे हैं चुनाव लड़ने के लिए। और ये तस्वीर है जीतराम मांझी की जो कि मतदान करने मतदान केंद्र पहुंचे और एक बड़ा संदेश देती हुई तस्वीरें हैं, क्योंकि आज लोकतंत्र का महापर्व जिन सत्तावन सीटों पर आज वोटिंग की जा रही है वहां ये मनाया जा रहा है और मताधिकार का प्रयोग करना बेहद ज़रूरी है। सातवां चरण है, आखिरी चरण है लोकसभा चुनाव के मतदान का और चार जून को फैसला हो जाएगा, परिणाम सबके सामने होंगे, लेकिन उससे पहले महत्वपूर्ण दिन है आज। और Sach Bedhadak की पूरी टीम भी आपसे यही आग्रह करती है, यही अपील करती है कि आप लोगों को अधिक से अधिक संख्या में मतदान केंद्र पहुंचना है और अपने मतदाता के रूप में अपनी भूमिका लोकतंत्र में निभानी है। सुखविंदर सिंह सुखजिंदर सिंह रंधावा की तस्वीरें हैं जो कि वोट करने के बाद जो चिन्ह वोटिंग का लगाया जाता है उंगली पर, वो दिखाती हुई ये तस्वीर बेहद सुखद और ऊर्जा भरने वाली तस्वीर है। आमजन को संदेश देने वाली तस्वीर है कि हमें सबसे पहले आज मतदान ही करना है, उसके बाद ही कोई काम करना है। तो सत्तावन सीटों पर वोटिंग फिलहाल जारी है और सुखजिंदर सिंह रंधावा की तस्वीरें कांग्रेस के दिग्गज नेता है और कई दिग्गज नेता तमाम पार्टियों की जिनकी साख आज लगी हुई है दांव पर। जनता अपने मताधिकार का प्रयोग करेगी और उन सभी कैंडिडेट्स के भाग्य का फैसला आज कैद हो जाएगा। तो सात चरणों में चुनाव हुआ, सातवां चरण आज है, मतदान का आखिरी चरण है ये। आपको बता दें चार जून को जो परिणाम है वो आ जाएंगे, लेकिन उससे पहले आज का ये दिन बेहद महत्वपूर्ण है। और सुखजिंदर सिंह रंधावा की ये तस्वीरें आप देख रहे हैं जिन्होंने दिन की शुरुआत अपने मताधिकार का प्रयोग करके की। तो उन्नीस अप्रैल पहले फेज से शुरुआत हुई और आज अंतिम फेज सातवां फेज है। पहले फेज में एक सौ दो सीटों पर उन्नीस अप्रैल को मतदान हुआ और आज सातवां फेज एक जून को, जिसमें सत्तावन सीटों पर मतदान हो रहा है।
जैसे उसका लाइव से पहले सीएम को दिखानी ना विजुअल सीएम वाला, उसके तुरंत बाद उसका बोले जाएंगे वॉक थ्रू, उसके बाद लाइव
मैं पहले सीएम का चाह रहा हूँ, उसके बाद लाइव। सीएम का वोट, वॉक थ्रू और सीएम की बाइट, ये एक सेगमेंट हो जाएगा, फिर उसके बाद लाइव।
फिर उसके बाद लाइव। ओवर लाइव को ओवरऑल उसका दे देगा ना, इलेक्शन तो है तो वही ओवरऑल इलेक्शन।
वो पट्टी दे दी है सर यूपी यूपी की सिर्फ।
तो फिलहाल लोकसभा चुनाव दो हज़ार चौबीस का रण और इस रण का आज अंतिम फेज है। तमाम उम्मीदवार जो कि मैदान में उतरे हैं उनका आज भविष्य ई वी एम की मशीन में जनता बंद कर देगी। तो ज़्यादा से ज़्यादा मतदान आप लोगों को करना है। Sach Bedhadak की पूरी टीम यही अपील करती है तमाम जनता से।
चला आइए, चला बाइट है, चला।